नमस्कार, ओम नमः शिवाय। देखिए, अब समय जो है वो शिवरात्रि का आ रहा है, आगे फिर श्रावण मास रहेगा और भले ही मास कोई सा भी हो, व्यक्ति जो है वो रुद्राक्ष के जो चाहने वाले हैं वो रुद्राक्ष को हमेशा पहनना चाहते हैं, लेकिन सही गलत का हमेशा ही वो जो है एक मन में संदेह रहता है। बहुत सारे वीडियो हमने इसी विषय पर आप तक पहुंचाए हैं और बहुत सारे लोगों का एप्रिसिएशन भी मिल रहा है। अब कईयों का ऐसा सवाल रहता है कि रुद्राक्ष का जो मुख होता है वो क्या होता है। इस विषय पर हमने नेपाली और इंडोनेशिया रुद्राक्ष के बारे में आपको कुछ परिचय दिया था, जितना हमें नॉलेज था। अब आज जो हम एक सीरीज शुरू कर रहे हैं, जैसे पंचमुखी रुद्राक्ष है वो अंदर से कैसा होता है वो हम दिखाने का प्रयास करेंगे आपको। मुख कैसे उसको जो है कहा जाता है कि ये मुख है। तो जैसे अब पंचमुखी रुद्राक्ष है तो पंचमुखी में 5 लाइनें हैं, ये 5 मुख है, लेकिन ये अंदर से कैसा दिखता है इसके बारे में आज हम जो है ग्राइंडर लेकर ही आपके सामने बैठे हैं और रुद्राक्ष को उसकी पहचान के लिए उसका बीच में से जो है वो ग्राइंडर से कट करके हम देखेंगे अंदर से रुद्राक्ष कैसा है। बहुत हार्ड होता है, बहुत हार्ड, मतलब रुद्राक्ष की यही पहचान है कि वो सब लकड़ियों में एक हार्ड जो है वो पीस होता है, जिसकी वजह से इसकी चमक बनी रहती है और ये जो है टूटता फटता नहीं है। इसीलिए इसको लंबे समय तक, कई सालों तक पहनने के लिए निर्देश दिए जाते हैं, वरना लकड़ी तो खराब हो जाती है। तो अब हम शुरू करते हैं कि इसको कैसे हम चेक करें। तो इसको कट लगाने के लिए मैं ग्राइंडर ऑन करता हूँ। ये आप ध्यान रखना कि अगर कभी इसका एक्सपेरिमेंट आपको भी करना पड़े तो बहुत ध्यान करके करना है। अब मैं आपको इसको नज़दीक से दिखाना चाहता हूँ कि जो पंचमुखी रुद्राक्ष है वो कैसा होता है। देखिए, आपके सामने ही कट लगाया है और बाहर से बड़ा जैसे ऐसे अजीब सा लग रहा था, लेकिन जब अंदर से कट किया तो इसकी पांचों लाइनें जो हैं वो पांच अंदर जो है इसमें खाने हैं। देखिए, ये जो है 1 2 3 4 5, ये 5 कोष्ठ हैं। और जो बीच का छेद है, आप देखिए कितना सुंदर छेद जो है एकदम एक सीध में बना हुआ है। ये सीध नेचुरली जो है वो इसमें होता है। आप अगर इसकी शुरुआत में जाएं, जैसे ये इसका जहाँ से फल लगता है, ये छेद वो होता है जहाँ से इसका फल लगता है। तो ये जो छेद है यहाँ से लेकर और नीचे जड़ तक इसका छेद होता है, लेकिन यहाँ से पार नहीं होता। पार जो है वो मशीन के द्वारा, ड्रिल के द्वारा किया जाता है। तो अंदर का आप छेद देखेंगे तो ये एकदम गोल है, जैसे किसी ने मशीन से ही किया हो। तो ये जो छेद है ये प्राकृतिक रूप से ही बनता है। अब इसके चारों तरफ आप देखें, जो 5 कोष्ठ हैं वो मैं आपको दिखाना चाहता हूं। ये जो 5 कोष्ठ हैं ये मुख हैं और इन कोष्ठों के ऊपर ही आप देखिए, ये जैसे ये कोष्ठ है, ये यहाँ पर ये बीज है और इस बीज के ऊपर ही एक लाइन है। बस यही इसकी असली चीज जो रुद्राक्ष की होती है वो यही होती है कि उसी बीज के ऊपर उसकी लाइन होनी चाहिए। अब अगर इस बीज की बात करें तो इस बीज के ऊपर ये इसकी एक लाइन, इस रुद्राक्ष की बात करें तो इस बीज के ऊपर ये एक लाइन, ये 5 लाइनें हैं, यानी ये पंचमुखी रुद्राक्ष है। असली चीज यही है। हम बस पहचान जाएं, रुद्राक्षों के बारे में जान जाएं, ये हमारा प्रयास है आप तक पहुंचाने का। तो बहुत सारे रुद्राक्ष अगर आप लोट में लेते हैं तो उसमें से एक रुद्राक्ष की आप ऐसे जांच कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें क्योंकि ये जो ग्राइंडर है ये थोड़ा सा रिस्की होता है। छोटे बच्चे और कोई और जो व्यक्ति हैं जिनको नहीं समझ में आता, नहीं होता है, वो ना करें। जो समझदार हैं, जिनको ये चलाना आता है, वो इसका जो है कट लगाकर आप देख सकते हैं। रुद्राक्ष अंदर से इतनी चमक इसके है, ये लकड़ी ऐसे लगती है जैसे प्लास्टिक ही नहीं, मतलब बहुत हार्ड कोई ऐसी सरफेस है जिसकी चिकनाई आप देखिए इतनी शानदार है। तो मुझे लगता है कि इस लकड़ी की इतनी शानदार ताकत और इसके बीज की अंदर की एनर्जी, यही हमें जो है एक पॉजिटिव एनर्जी देती है। और इसके ऊपर की जो ये छिद्र है, ये जो ऊपर उभार है, ये हमारी चमड़ी में, हमारी स्किन के ऊपर, हमारी नसों के ऊपर बन के और ये हमें एक यहाँ प्रेशर देती है। तो इसकी वजह से हमारे जो है रुद्राक्ष की एक पॉजिटिविटी हमें बनती है, हमारे एक ओरा बनती है। तो आज पंचमुखी रुद्राक्ष को अंदर से हमने देखा है। अब आगे सीरीज हमारी जैसे 4 मुखी, 6 मुखी, 7 मुखी, इन सब के बारे में हम देखेंगे। तो अब आपके साथी डॉक्टर मनोज योगाचार्य को दीजिए इजाज़त, मेरे साथी नरेश जी शर्मा के साथ Trinetra TV के लिए नमस्कार।